दोस्तों, बॉलीवुड के सुपरस्टार राजेश खन्ना अब हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन आज भी लोग उनकी फिल्में देखना पसंद करते हैं और अब उन्हें याद करते हैं। एक ज़माना था जब अभिनेता Rajesh Khanna back to back superhit फिल्में दिया करते थे, तभी तो वो फिल्म इंडस्ट्री के पहले सुपरस्टार बन गए थे और इस तरह उन्होंने हाईएस्ट पेड एक्टर्स की लिस्ट में खुद का नाम शुमार करवाया था। दोस्तों, आप राजेश खन्ना की फिल्मों के बारे में तो सब जानते होंगे, लेकिन आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको सुपरस्टार राजेश खन्ना की कुल संपत्ति से रूबरू करवाने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं कि आखिरकार राजेश खन्ना कितनी संपत्ति के इकलौते मालिक थे। सुपरस्टार राजेश खन्ना का जन्म 29 दिसंबर 1942 को अमृतसर में हुआ था। दोस्तों, सुपरस्टार राजेश खन्ना अपने दौर के हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस में से एक थे और यही वजह रही थी कि यह एक आलीशान जिंदगी जिया करते थे। आपको जानकर हैरानी होगी कि राजेश खन्ना करीब हजार करोड़ की संपत्ति के इकलौते मालिक थे। कहा जाता है कि राजेश खन्ना ने अपनी वसीयत पहले ही तैयार करवा ली थी। बताया जाता है कि दुनिया को अलविदा कहने से पहले राजेश खन्ना घर वालों के सामने अपनी वसीयत पढ़वाना चाहते थे। राजेश खन्ना की वसीयत को बॉलीवुड इंडस्ट्री के खिलाड़ी यानी कि अक्षय कुमार, पत्नी डिम्पल कपाड़िया और कुछ दोस्तों की मौजूदगी में पढ़ा गया था। इस वसीयत के मुताबिक राजेश खन्ना ने अपनी तमाम जायदाद को दो बराबर हिस्सों में बांटकर अपनी दोनों बेटियों ट्विंकल खन्ना और रिंकी खन्ना के नाम कर दिया था। चौंकने वाली बात तो यह है कि राजेश खन्ना ने अपनी संपत्ति से पत्नी डिम्पल कपाड़िया और live in partner Anita Advani को पूरी तरह से बेदखल कर दिया था। अपनी जायदाद का छोटा सा भी हिस्सा राजेश खन्ना ने डिम्पल या अनीता आडवाणी के नाम नहीं किया था। हालांकि अनीता आडवाणी ने राजेश खन्ना की संपत्ति में अपना हिस्सा हासिल करने के लिए कानूनी कार्रवाई भी की थी, लेकिन उनके हाथ कुछ भी नहीं आया। राजेश खन्ना का मशहूर बंगला आशीर्वाद उनकी बेटियों द्वारा बेच दिया गया। ट्विंकल और रिंकी अपने पिता के इस बंगले को एक म्यूजियम में तब्दील कराना चाहती थीं, लेकिन बाद में उन्होंने इस फैसले को बदलकर बंगले को पचानवे करोड़ की कीमत में बेच दिया। काका बाबू के उस आइकॉनिक बंगले को ऑल कांग्रो लॉजिस्टिक्स लिमिटेड के चेयरमैन और एमडी शक्ति शेट्टी ने खरीद लिया था। वेल दोस्तों, आपको सुपरस्टार राजेश खन्ना की कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी तमाम चटपटी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।